हेलो फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बात करने वाला हूँ किस तरीके से आप fingerprint लॉक को आप इजीली तरीके से रिमूव कर सकते हैं। कई लोगों को लगाना तो आता है पर हटाना नहीं आता है, हटाना आता है पर लगाना नहीं आता है। तो आज के वीडियो में दोनों मेथड मैं आपको बताऊंगा, आप यूज़ कर सकते हैं, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ, इसके अंदर जो रेडमी का फ़ोन है मेरे पास, Redmi Note 9 Pro, तो इसी के अंदर मैं आपको बताऊँगा। सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना होगा। ऑफकोर्स आपको इसी तरीके से सेटिंग आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे फिंगर सिक्योरिटी आपको देखने को मिलेगा। एक बार बैक करके दिखा देता हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे। तो नीचे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, ये fingerprint का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और साथ में यहाँ पे लिखा है पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, तो इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे आपको fingerprint का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आपने जो भी पासवर्ड डाल रखा है वो यहाँ पे लगा सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने लगा दिया है। अब यहाँ पे मैं यहाँ पे fingerprint को रिमूव कर सकता हूँ और ऑफ़ भी कर सकता हूँ। रिमूव करने के लिए आप इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको फिर से fingerprint पासवर्ड लगाना है, तो मैं एक बार फिर से लगा देता हूँ। तो ये एक्सेप्ट नहीं कर रहा है क्योंकि मैंने रॉन्ग लगा दिया है, आप सही कर लेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ से ऐड कर सकते हैं, यहाँ से ऐड पे क्लिक करके। अब बात करते हैं डिलीट करने की, तो डिलीट करना आपको जैसे कि मैंने आपको बताया, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे जो भी आपने पासवर्ड डाला है वो आप यहाँ पे लगा दीजिए। तो मैं लगा देता हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ऐड किया था तो इस पर क्लिक करके, और ऑफ़ करना है तो इस पर ऑफ़ करना तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं ऐप लॉक, लेकिन मैं बता रहा हूँ आपको सिर्फ यहाँ से क्लिक करके और यहाँ से रिमूव करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो सिंपली यहाँ से fingerprint रिमूव कर सकते हैं। तो I think आपको पसंद आ गया किस तरीके से आप fingerprint को रिमूव कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।